स्माउल्डरिंग का मतलब होता है flameless form of combustion. Oxygen जलती नहीं है, ऑक्सीजन जलाती है।
एक्सप्लेनेशन जो मैं दूंगा वो कहीं मिल जाए तो मेरे को बता देना सुनील सर, ये एक्सप्लेनेशन आपके जैसा हमें मिल।
Hello my dear inquisitive kids and welcome to India's largest and most impactful live online tutoring platform, that is Physics Wallah. So मेरे प्यारे बच्चों, अभी तक के जो हमारे सेशंस हुए उनमें हमने बहुत सारे चैप्टर्स जो है आपके एट्थ क्लास के केमिस्ट्री के, उनको एक ही शॉट में एनसीईआरटी पे और उसके 10 टाइम्स 20 टाइम्स अबव लेवल पे हमने पढ़ा और बहुत मिसकंसेप्शंस को क्लियर किया है। ठीक है, तो अब बारी है एक और इंटरेस्टिंग चैप्टर को पढ़ने की, that is combustion and flames in one shot. ठीक है, तो जल्दी से हम इस चैप्टर को हमारे स्टार्ट करते हैं। तो सुनील सर क्या पढ़ाएंगे आप इस चैप्टर में? तो बच्चा लोग सबसे पहले हम बात करेंगे Combustion एंड उसके टाइप्स के बारे में। ठीक है, इससे रिलेटेड बहुत भयंकर मिसकंसेप्शन है आपको, आप हर चीज को बर्निंग और Combustion बोल देते हैं, ऐसा नहीं है। Combustion के और भी टाइप्स हैं जो आपको मैं बताऊंगा। ठीक है, स्माउल्डरिंग के बारे में बात करेंगे, बड़ा मजा आएगा। उसके बाद बात करते हैं फायर, उसके types and the ways to extinguish them, different classes of fire जो है A B C D E F, ठीक है, इन सब के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, और उनको कैसे एक्सटिंग्विश करना है उसके बारे में भी बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे सुनील सर Flame, उसके मैकेनिज्म एंड इट्स टाइप्स। ठीक है, और फिर उसके बाद बेटा हम बात करेंगे फ्यूल एंड इट्स एफिशिएंसी के बारे में। ठीक है, बहुत बढ़िया सुनील सर। उसके बाद हम बात करेंगे harmful products that are released on the burning of fuels और इनका जो इंपैक्ट होता है वो क्या होता है सुनील सर। ठीक है, चलिए उसके बाद हम क्या बात करेंगे, उसके बाद सुनील सर का एक बहुत ही भौकाली एक्सपेरिमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा, that is powdered hydrocarbons rapid combustion. इसका मैं आपको एक बहुत ही भौकाली एक्सपेरिमेंट दिखाऊंगा। ठीक है, चालू करें आज की नॉलेज राइड को, चालू करें प्यारे बच्चों। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं with a very interesting question that is here on your screens. ठीक है, सो स्क्रीन को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश कीजिए। Is it correct to say burning of wood और Combustion ऑफ वुड? क्या ये सही है कि मैं बोलूं बर्निंग ऑफ वुड या Combustion ऑफ वुड, है ना? तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। यहां पर यह बिल्कुल शत प्रतिशत क्या है, सही है। लेकिन बेटा अभी मैंने क्वेश्चन पूछा है तो कुछ सोच समझ के पूछा होगा, तो दिल थाम के बैठिए, बड़ा मजा आने वाला है आपको। आपने बोला बर्निंग ऑफ वुड और Combustion ऑफ वुड बिल्कुल सेम है, डन, कोई बात नहीं। ठीक है, अगले क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, क्या पता आपकी सोच बदल जाए।
Is it correct to say burning of incense stick? Screen pause कीजिए, आंसर करने की कोशिश कीजिए, क्या ये सही है? तो बच्चा लोग, बहुत लोगों ने आंसर किया होगा इसका यस, बट इसका करेक्ट आंसर क्या है? No, no, it is not correct to say burning of incense stick. अब आप लोगों का दिमाग एकदम हिल गया होगा, अरे किताब में लिखा हुआ है, इस किताब में लिखा है, उस रिफ्रेशर में लिखा है, मैं तो यही बोलूंगा। अरे किताब में लिखा है चाहे रिफ्रेशर में लिखा हो, लेकिन वो गलत है। क्या है? गलत है। मैं आपको इसके बारे में एक्चुअल साइंस दूंगा और एक करेक्ट टर्मिनोलॉजी मैं आपको यहां पे दूंगा, वो ही सही टर्मिनोलॉजी है मेरे भाई लोग। ठीक है, चालू करो सर, बड़ा मजा आ रहा है, बड़ा ही भौकाल मचने वाला आज के लेक्चर में, मजा आ रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी नॉलेज राइट को with the combustion and its types है। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो सुनील सर, Combustion है क्या? देखो बेटा, Combustion आपका क्या है? Combustion is nothing but a chemical reaction. क्या है बेटा? एक केमिकल रिएक्शन है, ठीक है, जिसमें कि एक सब्सटेंस, स्पेसिफिकली बोलूं तो कंबस्टिबल सब्सटेंस, कंबस्टिबल का मतलब ऐसा सब्सटेंस जो Combustion को शो करता है, that is known as a combustible substance. तो वो कंबस्टिबल सब्सटेंस जब रिएक्ट या फिर इंटरेक्ट करता है ऑक्सीजन से, तो वो हीट और लाइट एनर्जी निकालता है along with different products, and that is basically known as combustion. मतलब एक ऐसी केमिकल रिएक्शन है। केमिकल रिएक्शन का मतलब क्या होता है? केमिकल रिएक्शन का मतलब होता है प्रोसेस ऑफ केमिकल चेंज। ठीक है, केमिकल चेंज में the original composition of a chemical substance या original composition of a substance is altered, तो वो केमिकल चेंज है। And the process of a chemical change is a chemical reaction. तो Combustion भी एक केमिकल रिएक्शन है जिसमें कंबस्टिबल सब्सटेंस मेरे प्यारे बच्चों जब ऑक्सीजन से इंटरैक्ट या फिर रिएक्ट करता है तो वो प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स, ये देखिए इसका बहुत महत्व है, एक प्रोडक्ट भी बन सकता है, एक से ज्यादा भी बन सकता है, ठीक है। And apart from the product और प्रोडक्ट्स, इट फॉर्म्स और it releases heat and light energy. अब देखिएगा बहुत ध्यान से गेम चलाऊंगा मैं, ये लाइट एनर्जी के बारे में एनसीईआरटी में भी लिखा हुआ है कि फ्लेम एंड ग्लो, लेकिन आपने कभी इसको ज्यादा डिटेल में पढ़ा नहीं है, समझा नहीं है, सोचा नहीं। ध्यान से सुनना, भौकाल मचाऊंगा यहां पे। तो अगर इस लाइट एनर्जी के बेसिस पे मैं बात करूं तो सबसे पहला light energy can be either in the form of flames, इस तरीके से हो सकती है। ये फ्लेम है, आपको दिख रही है कैंडल की फ्लेम है, इस तरीके से आपकी लाइट एनर्जी हो सकती है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा सर, ठीक है, तो ये जब फ्लेम्स के फॉर्मेट में होगी तो बेटा इसको आप बोलते हैं बर्निंग। ध्यान से सुनिएगा, अगर आपकी light energy is in the form of flames then you will call this as burning, but if it is in the form of a glow, यानी सिर्फ चमक रहा है, सिर्फ ग्लो के फॉर्मेट में है लाइट एनर्जी, जैसे इंसेंस स्टिक में यहां पर सिर्फ और सिर्फ ग्लो है, ठीक है, यहां पर कोई इस तरीके का रीजन क्रिएट नहीं हो रहा, that is known as a flame. ऐसा कुछ भी क्रिएट नहीं हो रहा है, इस तरीके का है, that is a glow. Then you are not suppose to use the term burning. ध्यान से सुनो, बर्निंग यूज नहीं करना है। There is a specific term for it and that is known as smouldering. So if the light energy is in the form of glow, then you won't call it as burning, but it will be but it will be smoldering. समझ रहे हो? So smoldering is a type of combustion जहां पर light energy is in the form of glow. Clear है सभी को? तो यहां पर आप जब बोलते हो ना बर्निंग ऑफ इंसेंस स्टिक, वो लॉजिकली इनकरेक्ट है। जो भी किताब, रिसर्च पेपर, जो भी कहीं पे भी लिखा हुआ है, रिसर्च पेपर्स में तो करेक्ट लिखा होगा, बट जहां पर भी किताब में कहीं पे भी लिखा हुआ है वो गलत है, स्माउल्डरिंग होगा। स्माउल्डरिंग का मतलब होता है फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ Combustion. क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ Combustion. समझ में आ रही है बात? आप सर्च कर लीजिएगा इसको, आपको मिल जाएगा कि फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ Combustion जो होता है that is basically known as smouldering, और जिसमें Flame प्रोड्यूस होती है that is basically known as burning. मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आ गई ये बात, ठीक है। अच्छा, तो सर ये Flame क्यों प्रोड्यूस होती है? जब आपका सब्सटेंस वेपर में कन्वर्ट होता है, तो जो भी सब्सटेंस अगर आपका ऐसा Flame बना रहा है, मतलब भले वो सॉलिड स्टेट में है, भले वो लिक्विड स्टेट में है, वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा होगा, एंड because of vapour ये इस रीजन को क्रिएट करता है, that is known as a flame. ठीक है, तो मैंने अभी तक क्या पढ़ाया? Combustion एक केमिकल रिएक्शन है जिसमें कंबस्टिबल सब्सटेंस ऑक्सीजन से इंटरेक्ट करके प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स बनाता है, साथ में हीट और लाइट एनर्जी बनाता है। ये लाइट एनर्जी अगर Flame के फॉर्मेट में है तो इसको बर्निंग बोलेंगे, अगर ये ग्लो के फॉर्मेट में है तो इसको स्मोल्डरिंग बोलेंगे, मतलब फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ Combustion. और कोई सब्सटेंस Flame क्यों प्रोड्यूस करता है? बिकॉज वो सब्सटेंस वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, इसीलिए। सर इसका वेन डायग्राम देखो, जब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा ना, आप वेन डायग्राम बना सकते हो, सर्कल्स के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हो किसी कंसेप्ट को। देखिए मैं बना के दिखाता हूं इसका वेन डायग्राम। अगर मैं बोलूं कि ये पूरा का पूरा प्रोसेस, ये पूरा का पूरा गोला, ये रिप्रेजेंट करता है Combustion को, तो इसके जो दो टाइप्स हैं वो किसके को रिप्रेजेंट कर सकते हैं? अंदर वाला मान लीजिए एक और गोला बना देता हूं मैं, ये पूरा का पूरा गोला मान लीजिए मैंने लिख दिया बर्निंग, ठीक है, और ये बचा हुआ जो पार्ट है, ये बचा हुआ पार्ट ये वाला, ये मैंने बोल दिया क्या, ये मैंने बोल दिया स्मोल्डरिंग। ये आप तभी बना सकते हैं जब आपके पास बहुत खतरनाक अंडरस्टैंडिंग होगी किसी कंसेप्ट की, then only you can make a Venn diagram. So जब आपको एक बहुत क्लियर अंडरस्टैंडिंग होगी कंसेप्ट की, आप वेन डायग्राम बना सकते हैं किसी भी कंसेप्ट का Science में, ठीक है। तो Combustion, बर्निंग और स्मोल्डरिंग, इसका मतलब है इसको ऐसे रिप्रेजेंट करना है तो ऐसे रिप्रेजेंट कर लो, या हटा दो इसको, कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है। तो यहां पर मेरे कहने का मतलब क्या है कि सारी की सारी बर्निंग, ये इसका सबसेट है ना, Combustion बड़ा वाला सर्कल है, तो सारी की सारी burning, all burning is a type of combustion, but all combustion is not burning, क्योंकि ये ब्लू वाला रीजन क्या है, स्मोल्डरिंग है, ठीक है। तो Combustion क्या है, बड़ा वाला रीजन, उसका ये अंदर वाला पार्ट बर्निंग, ये बचा वाला पार्ट स्मोल्डरिंग। आप ऐसे कर सकते हो, अंदर वाला पार्ट स्मोल्डरिंग और ये ब्लू वाला पार्ट बर्निंग, बट मतलब यही आना चाहिए कि Combustion के दो टाइप्स है, आपका बर्निंग और आपका स्मोल्डरिंग। क्लियर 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 है? बहुत बढ़िया, ठीक है। तो I hope आप लोगों को Combustion बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ चुका है, किसी को कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं है। चले आगे, चलिए चलिए सुनील सर आगे चलते हैं। तो अब मैं आपको और टाइप्स ऑफ Combustion बताता हूं कि और Combustion के जो टाइप्स हैं, ठीक है, जो एनसीईआरटी के हिसाब से टाइप्स ऑफ Combustion मेंशन्ड है वो कौन से हैं, वो भी पढ़ लेते, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहला जो हमारा टाइप है that is basically known as rapid, ठीक है। तो रैपिड Combustion हमें कहता क्या है बेटा, रैपिड टर्म क्या बताता है आपको? कोई चीज बहुत इंस्टेंटली हो जाए, बहुत स्पीड से हो जाए, that is basically known as rapid. तो अगर मैंने बोला रैपिड Combustion हो रहा है तो उसमें होता क्या है कि जो कंबस्टिबल सब्सटेंस है वो यहां पर रैपिडली, बहुत स्पीड से रिएक्ट कर लेता है ऑक्सीजन के साथ, और वो क्या प्रोड्यूस करता है, products heat and light energy when ignited with external source. आपको एक्सटर्नल सोर्स की जरूरत पड़ेगी इसको जलाने के लिए, दैट इज रैपिड Combustion, ठीक है। जैसे आप घर पे एलपीजी जो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस उसको आप जलाते हो ना, ऐसे आप ऐसे गैस निकलती है, फिर उसके बाद आप माचिस की तीली लगाते हो, है ना, तो उससे होता क्या है, आपने इग्निशन सोर्स को, एक्सटर्नल सोर्स को लगाया तभी तो आग लगी, पर बहुत स्पीड से लगती है। तो ये क्या हो गया बेटा, ये रैपिड Combustion हो गया। भाई हमने आग लगाई, फटाफट से आग लग गई, रैपिड Combustion. अच्छा दूसरा, अब दूसरा क्या है आपका, जो दूसरा है that is basically known as spontaneous combustion. Spontaneous में क्या होता है बेटा, कंबस्टिबल सब्सटेंस ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट करके सीधा आग पकड़ लेता है बिना एक्सटर्नल सोर्स के। मतलब यहां पर तुमको आग लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ये इंपॉर्टेंट है। बिना एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन के बोलता है जय सिया राम, सीधा आग पकड़ लेता है, ठीक है। जैसे बहुत सारे मेटल्स है तुम्हारा, सोडियम है, पोटेशियम है, लिथियम, इनको तुम अगर रूम टेम्परेचर पे रख दोगे तो मॉइस्चर, और मैंने बताया था, ये पढ़ाया था तुमको मेटल्स और नॉन मेटल्स में, तो ये मॉइस्चर और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट करके आग लगा लेते हैं। तो इसलिए सोडियम पोटेशियम को केरोसिन में डालते हैं, लिथियम को पैराफिन वैक्स में स्टोर करते हैं, ऐसे ही व्हाइट फास्फोरस भी रिएक्ट कर लेता है तो उसको पानी में स्टोर करते हैं। तो ये लोग स्पॉन्टेनियस Combustion शो करते हैं, मतलब हमने जलाया नहीं, हमने कोई सोर्स लगाया नहीं, अपने आप ही चपाचप जल गए।
समझ में आई कि नहीं आई बात? मजा आया कि नहीं आया? बहुत बढ़िया। अब एक्सप्लोजिव Combustion, या इसको कुछ लोग सीधे सीधे बोलते हैं एक्सप्लोजन, ये एक तरीके का आप कह सकते हैं कि रैपिड Combustion ही है। This is a type of a rapid combustion only, जिसमें कंबस्टिबल सब्सटेंस रैपिडली रिएक्ट करता है। बट यहां पर जो इंपॉर्टेंट बात है जिस पे आपको फोकस करना है, हीट और लाइट एनर्जी के अलावा साउंड भी प्रोड्यूस होता है, और जिस वजह से हम इसको क्या कहते हैं, एक्सप्लोजन कहते हैं। सो ये एक्स्ट्रा यहां पर चीज है कि अगर साउंड एनर्जी भी निकल रही है, Combustion बहुत रैपिड है, बहुत इंस्टेंटली हो रहा है, बहुत स्पीड से हो रहा है, लेकिन साथ में साउंड एनर्जी भी निकल रही है जब आपने एक्सटर्नल सोर्स से जलाया। जैसे दिवाली में फटाके नहीं जलाते अपन, जलाते हैं फटाफट से स्पीड से जल जाते हैं, रैपिड Combustion है, पर धमाका होता है। वो धमाका क्यों होता है, बहुत इंटरेस्टिंग साइंस है, कभी आपको पढ़ाऊंगा, आपको मजा आ जाएगा, दिल जीत जाओगे, कहोगे सर आपका तो दिल, मतलब हमारा दिल आपने जीत लिया, ठीक है, ऐसा भौकाली पढ़ा दिया, ठीक है। बट अभी उसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बट यहां पे आप समझिए कि एक्सप्लोसिव Combustion में भी आपका बहुत रैपिडली Combustion होता है, साथ में साउंड एनर्जी निकलती है। मजे की बात यह है, ठीक है। तो ये तीन Types of Combustion आपको समझ में आ गया, इनके एग्जांपल्स मैं आपको यहाँ पे फटाफट फटाफट दे देता हूं। तो ये आपका जैसे अगर मैं बात करूं तो बर्निंग ऑफ एलपीजी, ये आपका एग्जाम्पल हो जाएगा रैपिड Combustion का, ठीक है। स्पॉन्टेनियस Combustion की अगर हम बात करें तो फॉरेस्ट फायर्स, भाई फॉरेस्ट फायर्स को आपको लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि भाई बर्निंग ऑफ, अब मैं बर्निंग इसलिए यूज कर रहा हूं सोडियम के लिए, पोटेशियम के लिए, लिथियम के लिए, क्योंकि ये Flame प्रोड्यूस करते हैं। क्या प्रोड्यूस करते हैं? Flame. क्या प्रोड्यूस करते हैं? Flame. Light energy is in the form of flames, that's why it is known as burning. But if the light energy is in the form of glow, then it is known as smoldering. प्यारे बच्चों समझ में आया? मजा आया? बोल दो Sunil सर मजा आया, ठीक है, ताली बजाते हुए बोलना है। एंड व्हाइट फॉस्फोरस, ठीक है ना, तो बहुत बढ़िया। ये भी क्या करते हैं, ये भी आपका स्पॉन्टेनियस Combustion को शो करते हैं। भाई अपने कोई अपन ने एक्सटर्नल सोर्स नहीं लगाया, बैठे बैठे आग पकड़ ली इन्होंने, ठीक है, अपने आप ही जल रहे हैं, है ना, बिना कोई रीजन के। अब दुनिया में क्या होता है भाई, लोग जलते हैं क्यों? कुछ ना कुछ रीजन होता है। यहां तो बिना रीजन की जलने लग रहे हैं। <laughs> देख रहे हो तुम, अजीब ही है ये, समझ गए। अब ये पोटेशियम को ऐसे नहीं लिखना है, तुमको लग रहा होगा ये क्या लिख दिया सर ने, ठीक है, तो ये है पोटेशियम, ठीक है बालक। अब तुम्हारा burning of fire crackers, burning इसलिए बोला लाइट एनर्जी निकलती है, ठीक है, मैं बहुत सोच समझ के वर्ड्स को यूज कर रहा हूं, ठीक है, इसमें साउंड एनर्जी भी निकलती है। So this is an example of explosive या एक्सप्लोजन, एक्सप्लोसिव Combustion या एक्सप्लोजन, ठीक है। तो रैपिड Combustion हमें समझ में आ गया, स्पॉन्टेनियस हमें समझ में आ गया, एक्सप्लोसिव हमें समझ में आ गया, सर आपने मजा दिला दिया, ठीक है। आगे चलते हैं, चलो अब ये चीज हमें यहां पे क्लियर हो चुकी है, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहां पे फायर, उसके types and the ways to extinguish them. बिल्कुल ध्यान से सुनना मुझे, बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं मैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूं और बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज्ड है। So fire consumes oxygen, it reproduces, moves and dies. So the question is, is fire a living thing और नॉट? ठीक है, तो क्या आपको लगता है फायर एक लिविंग थिंग है? क्या लगता है आपको? सोचिए। देखो फायर ऑक्सीजन कंज्यूम करता है, जैसे हम लोग ऑक्सीजन कंज्यूम करते हैं, ठीक है, रेस्पिरेशन करने के लिए, है ना, हम लेते हैं ऑक्सीजन, भाई ब्रीदिंग करी तो ऑक्सीजन अंदर गई, CO2 बाहर आई, रेस्पिरेशन हो रहा है बॉडी के अंदर, that is a chemical change, oxygen consume हो रही है भाई, ग्लूकोज को तोड़ रही है। ये रिप्रोड्यूस भी करती है, रिप्रोड्यूस मतलब बढ़ जाती है, इंसान भी तो रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, रिप्रोडक्शन होता है तभी तो हम लोग पैदा हो रहे हैं, ठीक है ना, जानवरों में भी होता है, इंसानों में भी होता है, ठीक है। मूव्स आगे बढ़ती जाती है, तो ये ऑक्सीजन को कंज्यूम करती है, रिप्रोड्यूस करती जाती है, मूव करती जाती है, एक जगह से दूसरी जगह बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, एंड डाइज, जैसे इंसान मर जाते हैं वैसे मर भी जाती है। तो क्या आपको लगता है ये लिविंग थिंग है? तो प्रॉब्लम यहां पे ये है कि ये लिविंग थिंग नहीं है। क्यों? किसी भी चीज को आप लिविंग थिंग कब बोलते हैं? किसी भी चीज को आप लिविंग थिंग तब बोलते हैं जब उसके अंदर सेल्स होते हैं, ठीक है। लिविंग थिंग आप किसी भी चीज को तब बोलेंगे जब उसके अंदर सेल्स होते हैं, और फायर के अंदर, फायर के अंदर no cells, only a chemical reaction. ये क्या है बेटा? इसके अंदर कोई सेल्स नहीं होते हैं, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ एक केमिकल रिएक्शन है। क्या है बेटा? इसमें कोई सेल्स नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक केमिकल रिएक्शन है, ये आपको समझना है, ठीक है। समझ में आ गई बात? क्लियर है बेटा यहां तक की बात? चलिए let's practice. अब मैं ऐसा क्यों करवा रहा हूं अभी बता दूंगा, जल्दी से आओ, इस क्वेश्चन को ट्राई करो, क्वेश्चन को आप लोग बच्चे ट्राई करो और उसके थ्रू मैं आपको कंसेप्ट पढ़ाऊंगा, बहुत मजा आएगा, ठीक है। So which of the following principles focuses on removing the removing fuel source to extinguish the fire. Screen pause करिए, आंसर करने की कोशिश करिए, ठीक है। तो देखिए बेटा, इसका करेक्ट आंसर है स्टारवेशन। क्या है, क्यों है, मैं बताऊंगा अभी आपको, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है आपके पास स्टारवेशन। अब सुनील सर ये स्टारवेशन क्या है, हमको नहीं समझ में आया, जो आपने लिखा था स्टारवेशन, स्मोल्डरिंग, कूलिंग, स्मोल्डरिंग, हमको कुछ समझ में नहीं आया। कोई दिक्कत नहीं, मैं समझाऊंगा बेटा। कैसे समझाऊंगा बेटा? Fire triangle से समझाऊंगा बेटा। किससे बेटा? Fire triangle से। इस ट्राइंगल के तीनों कोनों पे एक एक चीज लिख देते हैं। यहां पर लिख देते हैं आप फ्यूल, यहां पर आप लिख दीजिए हीट। इनका क्या मतलब है मैं बिल्कुल अच्छी तरीके से आपको बताऊंगा। और इधर लिख देते हैं हम लोग ऑक्सीजन, ठीक है। तो फायर को सस्टेन करने के लिए तीन इंपॉर्टेंट चीजों की जरूरत होती है, फ्यूल, हीट और ऑक्सीजन, ठीक है। अब आपका ये फ्यूल होता क्या है बेटा? आपका ये जो फ्यूल है, ठीक है, ये क्या होता है सुनील सर? बेटा ये फ्यूल जो है ये आपका कंबस्टिबल सब्सटेंस है। क्या है बेटा? ये आपका कंबस्टिबल सब्सटेंस है, ठीक है, जो कि आपका क्या करता है, इट रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन, ठीक है ना, एंड इट प्रोड्यूसेस, ठीक है, आपका प्रोडक्ट, या फिर जो इसको आप कहते हैं प्रोडक्ट्स एक से ज्यादा, plus heat plus light energy. बहुत डिटेल में सुनना, मैं बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा, तुम लोग का दिमाग घूमेगा अभी, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताऊंगा यहाँ पे। इस हीट एनर्जी का क्या काम है और इस हीट एनर्जी का क्या काम है, ये दोनों में डिफरेंस क्या है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देखो, अगर मेरे पास फ्यूल है और मेरे पास हीट है और मेरे पास ऑक्सीजन है तो फायर कंटिन्यूड रहेगी। अब फ्यूल तो है जो जलेगा भाई, कंबस्टिबल सब्सटेंस होगा जो ऑक्सीजन से इंटरेक्ट करेगा, प्रोडक्ट हीट और लाइट एनर्जी होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहां पर एक असेंशियल कंडीशन आती है, वो क्या आती है वो आप समझिए। To start combustion, to start combustion, ठीक है, एक्सेप्ट स्पॉन्टेनियस, मतलब मैं बहुत ही केयरफुली आपको चीजें बता रहा हूं, except spontaneous external source of ignition is required. अब ये एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन क्या करेगा, ध्यान से सुनना, external source of ignition is required. अब देखो क्या होगा, मान लो मुझे फ्यूल को जलाना है तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और हीट चाहिए। वो हीट क्यों चाहिए, ये एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन मुझे क्यों चाहिए? ये एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन मेरा क्या करेगा, ये increases, increases temperature above ignition temperature. अब यहां पर आया मजेदार खेल, पूरा ध्यान से सुनोगे तभी समझ में आएगा। तो मान लो कि फ्यूल पड़ा हुआ है, ऑक्सीजन यहां पड़ी हुई है, तुमने जैसे ही इग्निशन सोर्स लगाया, मतलब माचिस की तिल्ली लगाई मान लो, तो माचिस की तीली करती क्या है, वो माचिस की तीली हीट एनर्जी उसको देती है, उस सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ता है और जैसे ही सब्सटेंस का टेम्परेचर उसके इग्निशन टेम्परेचर पे जाता है, reaches above the ignition temperature, तो वो आग पकड़ लेता है। इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा, minimum temperature above which substance catches fire, ठीक है, मिनिमम टेम्परेचर जिसके ऊपर सब्सटेंस फायर कैच कर ले, minimum temperature above which substance.
catches fire. अभी मेरी बात खत्म नहीं हुई है, ध्यान से सुनना। तो तुमने फ्यूल पढ़ा था, ऑक्सीजन पढ़ी थी, तुमने सबसे पहले एक्सटर्नल सोर्स ऑफ हीट लगाया, एक्सेप्ट स्पॉन्टेनियस को छोड़ के तुमको एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन देना पड़ेगा। तुमने लगाया, तुमने हीट एनर्जी दी, उसने टेम्परेचर को अबव इग्निशन टेम्परेचर पहुंचा दिया, सब्सटेंस जलने लगा। लेकिन क्या तुम कंटिन्यूसली हीट देते हो? नहीं देते हो। क्या तुम कंटिन्यूसली हीट देते हो? नहीं। तो फिर वो अपने आप पूरा का पूरा कैसे जलता है? एक पेपर लिया, नीचे जलाया था हमने, नीचे से माचिस की तीली हटाओ, पूरा पेपर जल जाता है। क्यों पूरा का पूरा जला? वो पूरा का पूरा इसलिए जला क्योंकि इस रिएक्शन में हीट एनर्जी निकलती है। क्या निकलती है? Heat energy. जैसे ही ये हीट एनर्जी निकलती है, ये heat energy increases temperature above ignition temperature. ध्यान से सुनो बेटा, आपने एक बार बेटा हीट का सोर्स दिया, टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर लगा, सब्सटेंस में आग लगी। अब वो कंबस्टिबल सब्सटेंस यानी जो फ्यूल है वो रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन से, प्रोडक्ट और हीट और लाइट एनर्जी बनाएगा। ये हीट एनर्जी फर्दर टेम्परेचर को बढ़ाएगी और वो सब्सटेंस जलने कंटिन्यू रहेगा। फिर वो जलेगा, फिर उससे प्रोडक्ट बनेंगे, हीट एनर्जी लाइट एनर्जी बनेगी, वो फर्दर हीट एनर्जी उस सब्सटेंस के टेम्परेचर को बढ़ाएगी। ऐसे करते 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 पूरा कागज जल जाएगा। ठीक है, तो हीट एनर्जी का काम क्या है या हीट का काम क्या है? Increases temperature above ignition temperature. ठीक है, इग्निशन टेम्परेचर। ठीक है, और ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन का काम बड़ा ही आसान, ऑक्सीजन जलती नहीं है, ऑक्सीजन जलाती है। Oxygen is not combustible but a supporter of combustion. जलती नहीं है, ये जलाती है बेटा, है ना। सो ऑक्सीजन क्या है? सपोर्टर ऑफ Combustion, ये दूसरों को जलने में मदद करती है बेटा। ठीक है, तो तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीजें क्या हुई? फ्यूल हुआ, हीट हुई और ऑक्सीजन हुआ। इसमें से अगर आपने एक को भी बाय बाय टाटा किया तो आपकी फायर बुझ जाएगी, स्टॉप हो जाएगी। तो अगर आपने ऑक्सीजन को बाय बाय टाटा किया तो उसको हम क्या बोलेंगे? ध्यान से सुनिएगा, अगर आपने, अगर आपने ऑक्सीजन को किया तो स्मॉदरिंग बोलेंगे, हीट को आपने अगर टेम्परेचर को लोअर डाउन करने की कोशिश करी तो कूलिंग बोलेंगे। ठीक है, लेट सपोज अगर आपने करी कूलिंग, ठीक है, तो इसका मतलब है temperature decreases below ignition temperature. ये इसका मतलब है कि अगर आपने इसको ठंडा करने की कोशिश करी तो टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर से आप नीचे ले आए, अब वो सब्सटेंस जलेगा नहीं। इस वाली हीट एनर्जी जो रिलीज हो रही थी ना साइकिल में, उसकी बात हो रही है, यहां पे लिख दिया है मैंने। ठीक है, दूसरी बात, अगर आपने ऑक्सीजन को रिमूव कर दिया तो इसको बोलेंगे क्या? इसको बोलेंगे स्मॉदरिंग। क्या बोलेंगे? अगर आपने इसको रिमूव कर दिया, अगर आपने ऑक्सीजन को रिमूव कर दिया, if you have removed oxygen, तो आप इसको क्या बोलेंगे? इसको आप बोलेंगे स्मॉदरिंग, ठीक है। और अगर आपने फ्यूल को हटा दिया, if the fuel is removed, तो इसको बोलेंगे स्टारवेशन। मतलब एक तरीके से भूखमरी, यानी एक तरीके से भूख मारना किसी को, है ना, भूखमरी भी कह सकते हैं। तो अब वो फ्यूल ही नहीं बचेगा तो क्या करोगे भाई, जलाओगे किसको, ठीक है। अब बच्चे बोलते हैं स्टारवेशन का एग्जाम्पल, मान लो कि इलेक्ट्रिसिटी की वजह से आपका फायर हुआ है, आप इलेक्ट्रिक सप्लाई को बंद कर दो, फ्यूल को आपने बंद कर दिया, स्टारवेशन हो गया, फ्यूल कम है, फ्यूल ही नहीं है तो जलेगा क्या। ऑक्सीजन को हटा दोगे तो स्मॉदरिंग, और अगर आप हीट को यानी टेम्परेचर को बिलो द इग्निशन टेम्परेचर लाओगे, that is basically known as cooling. तो देखो बेटा एक्चुअल में हो क्या रहा है यहां पर, आपका फ्यूल जो है, ध्यान से सुनना, उसको ऑक्सीजन मिली, फ्यूल को ऑक्सीजन मिली, और आपने इनिशियली उसको हीट दी थी। क्या दी थी? इनिशियली उसको हीट दी थी। तो फ्यूल को ऑक्सीजन मिला, आपने हीट एनर्जी दी, ठीक है। थोड़ा इसको और बड़ा करके लिख देता हूं मैं आप लोगों के लिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाइए जो मैं कहना चाह रहा हूं, ठीक है। यहां लिख देते हैं हीट, यहां लिख देते हैं ऑक्सीजन। तो फ्यूल था मेरे पास, ऑक्सीजन थी मेरे पास, मैंने हीट एनर्जी दी ताकि टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर से अबव जाए। अब ये फ्यूल जलेगा और हीट एनर्जी निकालेगा, ये हीट एनर्जी फर्दर जो बचा हुआ फ्यूल है उसको जलाती जाएगी, जलाती जाएगी, जलाती जाएगी, जलाती जाएगी, जलाती जाएगी। तो यहां पर इनके बीच में क्या हो रहा है बेटा, एक चेन रिएक्शन। चेन का मतलब है अपने आप हो रही है, ठीक है। आपने एक बार माचिस की तीली लगाई ना पेपर पे, अपने आप जलता जा रहा है, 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 जलता जा रहा है। बार बार थोड़ी आपको माचिस की तीली लगानी पड़ रही है, एक बार लगा दी, टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर हो गया, सब्सटेंस ऑक्सीजन से इंटरेक्ट किया, प्रोडक्ट बनाए, प्रोडक्ट्स भी हो सकते हैं, एक से ज्यादा भी हो सकता है, हीट एनर्जी, लाइट एनर्जी। अब जो हीट एनर्जी निकली वो फर्दर सब्सटेंस के टेम्परेचर को इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर लगाएगी। ऐसे करते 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 पूरा पेपर जल जाता है। प्रोसेस को बोलते हैं सेल्फ सस्टेनिंग, मतलब अपने आप ही सस्टेन कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर कुछ लोग, पढ़े लिखे लोग इसको फायर टेट्राहीड्रन भी बोलते हैं, मतलब फ्यूल चाहिए, हीट चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, और इनके बीच में चेन रिएक्शन हो रही है जो अपने आप होती जा रही है, दैट इज फायर टेट्राहीड्रॉन। एक और नॉलेजेबल बात, क्या बोला मैंने? फायर टेट्राहीड्रन।
ठीक है, आई होप मैंने आपको बहुत भौकाली ज्ञान यहां पर दे दिया है। तो अगर फ्यूल को bye bye tata see you किया तो स्टारवेशन, ऑक्सीजन को bye bye tata see you किया तो स्मॉदरिंग, एंड हीट को अगर हमने टेम्परेचर को लोअर डाउन किया बिलो इग्निशन टेम्परेचर तो हम कहेंगे उसको कूलिंग। समझ में आया? आगे चले, चलो अब देखो डिफरेंट टाइप्स ऑफ फायर्स जो हैं आपके पास, उनके लिए आप डिफरेंट तरीके के एक्सटिंग्विशर्स यूज करते हो। एनसीईआरटी में नहीं, एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहा हूं। तो कैटेगरी ऑफ फायर्स है क्लास ए फायर, यानी पेपर जो होता है, वुड जो होता है, या फिर आपके क्लोथ्स जो होते हैं, कपड़ों पे आग लग जाती है, ये सब की सब जो है ये क्लास ए फायर्स है। क्लास बी फायर्स जितने भी आपके फ्लेमेबल या इनफ्लेमेबल लिक्विड्स हैं, फ्लेमेबल और इनफ्लेमेबल का मतलब एक ही होता है, ठीक है, फ्लेमेबल या फिर इनफ्लेमेबल सेम ही है, ठीक है, इजीली कैचेस फायर, ठीक है, या आप कह सकते हैं और लो इग्निशन टेम्परेचर होता है, इसीलिए जल्दी आग पकड़ लेते हैं। तो क्लास बी फायर जैसे पेट्रोल, ऑयल वगैरह पे आग लगती है, वो आपकी क्लास बी फायर है। क्लास सी फायर मतलब आपकी जो फ्लेमेबल गैसेस होती है, कौन सी बेटा, फ्लेमेबल गैसेस की वजह से जो फायर लगती है, that is class C fire. Class D fire आपके रिएक्टिव जो मेटल्स है, सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये आपकी क्लास डी फायर्स है। इलेक्ट्रिकल फायर्स आपकी क्लास ई फायर्स है, और क्लास एफ या के फायर, ये यूके यूएस की वजह से एफ और के नाम है। तो कुकिंग ऑयल और फैट्स की वजह से जो फायर है, ये आपकी कुछ कैटेगरीज है, A B C D E F या फिर आप कह सकते हैं के। तो सबसे पहला है हमारे पास क्या, पानी। पानी को हम कहां यूज कर सकते हैं? पानी को सिर्फ और सिर्फ आप पेपर, वुड या क्लोथ की फायर पे यूज करोगे। Petrol, oil, methane, ethane, reactive metals, electrical fires कहीं भी यूज नहीं करोगे। इनके पीछे क्या लॉजिक है भाई? पेट्रोल, ऑयल या फिर मीथेन, ईथेन की डेंसिटी पानी से कम है, डालोगे तो पानी के ऊपर वो फ्लोट करेंगे, वो तो जलते ही रहेंगे, उनको क्या मतलब है, वो ऊपर जलते रहेंगे, उनको कोई मतलब नहीं है। तो पानी को तुम्हें यूज नहीं करना। अब तुम इलेक्ट्रिकल फायर में पानी डाल दोगे तो तुमको झटका आ जाएगा, ठीक है ना। तो तुम लोग यहाँ पे ये सब चीजें, मैग्नीशियम सोडियम में डाल दोगे तो भैया आग और भड़क जाएगी, कहोगे पानी डाला, लो भैया और डालो, और जलते हैं हम, देखो ये सब नहीं करना है, ठीक है। कुकिंग ऑयल फायर के केस में भी सेम केस होगा, डेंसिटी कम है, ऊपर फ्लोट करेंगे और आग लगती रहेगी। तो इसीलिए पानी को सिर्फ तुम और पेपर, वुड और या फिर क्लोथ की फायर पे, यानी क्लास ए फायर्स के लिए यूज करोगे, उसके अलावा कहीं पे भी यूज नहीं करोगे। उसके बाद तुम यूज कर सकते हो फोम, ये कोलॉइडल सॉल्यूशन होता है, ठीक है, यहाँ पर कोलॉइडल सॉल्यूशन जिसमें गैस डिस्पर्स्ड फेस होता है, है ना, और डिस्पर्जन मीडियम तुम्हारे पास लिक्विड होता है, क्लास नाइन्थ में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये तुम्हारी क्लास ए फायर और क्लास बी फायर में यूज कर सकते हो तुम। ऐसे ही कार्बन डाइऑक्साइड को भी हम यूज कर सकते हैं, बहुत कॉमनली यूज फायर एक्सटिंग्विशर है। क्लास ए में यूज नहीं करोगे तुम, इसको कहां यूज करोगे? क्लास बी में और क्लास ई फायर के अंदर तुम इसको यूज करोगे।
ड्राई पाउडर्स, ड्राई पाउडर्स कौन कौन से होते हैं? जैसे कि NaHCO3 आपका ड्राई पाउडर है, बेकिंग सोडा। इसको आप class A, class B, class C fire के अंदर यूज कर सकते हैं। उसके बाद स्पेशल ड्राई पाउडर्स, यानी कि अगर मैं बोलूं NaCl, अगर मैं बोलूं Na2CO3, मतलब सोडियम कार्बोनेट, सोडियम क्लोराइड, तो ये सिर्फ और सिर्फ क्लास डी फायर के लिए यूज किए जाते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। वेट केमिकल्स, ठीक है, जैसे पोटेशियम कार्बोनेट वगैरह हो गया, तो ये सिर्फ और सिर्फ आपके कुकिंग ऑयल और गैस की फायर्स के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो I hope मैंने जो आपको बताया ये एक्स्ट्रा ज्ञान आपको समझ में आया होगा। इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस कराता हूं, कंसेप्ट्स को और अच्छे से क्लियर करूंगा। प्यारे बच्चे मेरे दिल के सच्चे ध्यान से इसको देखेंगे, ठीक है बेटा। आगे चलूं बेटा, प्यारे बच्चों आगे चलूं, चलो देखो लेट्स प्रैक्टिस बेटा। तो प्यारे बच्चे दिल के सच्चे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Which of the following is the best extinguisher to extinguish electrical and gasoline fires. Screen को पॉज करें, आंसर करने की कोशिश करें। देखिए अब आप पानी, मैंने आपको अभी बताया पानी यूज नहीं करेंगे। पानी अगर आप मान लीजिए कौन सी फायर में यूज करते हैं, इलेक्ट्रिकल में, ठीक है, तो होगा क्या, water can conduct electricity, right, है ना। Pure water is a pure, अगर आपका जो नॉर्मल वाटर है that is a poor conductor of electricity, but उसमें अगर डिसॉल्व इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह है तो it's a good conductor of electricity, ठीक है। सो कंडक्ट्स या conductor and can kill the person dousing fire, ठीक है ना। तो जो आग बुझा रहा है उसी को ये बुझा देगा, उसकी जिंदगी को बुझा देगा, ठीक है बेटा। तो पानी को यूज नहीं करना है। अब सुनील सर पानी यूज नहीं करना है तो क्या कर सकते हैं? देखिए पानी इलेक्ट्रिकल और गैसोलीन फायर्स में यूज नहीं होगा। गैसोलीन में क्यों यूज नहीं होगा? मैंने अभी आपको बताया था कि गैसोलीन यानी जिसका मतलब होता है पेट्रोल, या फिर आप बात करें ऑयल, इसको आप पेट्रोल भी कहते हैं, ठीक है ना। तो इनकी क्या है, density is less than water, density less than water and floats on water, ठीक है। इसकी डेंसिटी पानी से कम है तो पानी के ऊपर फ्लोट करता है एंड कंटिन्यूअसली जलता रहता है, ठीक है। तो पानी को भी आप यूज नहीं कर सकते हो भाई, पानी को आप यूज नहीं कर सकते हो। So which of the following is the best extinguisher to extinguish electrical and gasoline fires? Electrical fires के लिए आप पानी यूज नहीं करोगे because water conduct conducts electricity. आपका किसी और सोर्स का पानी हो सकता है, ठीक है ना। मतलब अगर रेन वाटर है तो बहुत ही बढ़िया कंडक्टर हो सकता है, टैप वाटर में भी अगर डिसॉल्व इलेक्ट्रोलाइट्स है तो बहुत बढ़िया कंडक्टर है। आप बुझाने गए, वो बंदा जो डाउस कर रहा है उसी को झटका आ गया। गैसोलीन फायर्स मतलब क्या है, गैसोलीन या ऑयल, इनकी डेंसिटी पानी से कम है, पानी पे फ्लोट करेगा, आग बुझेगी नहीं, ठीक है। फोम के अंदर क्या है, आप याद रखिए, गैस डिस्पर्स्ड इन लिक्विड, तो यहां पर आ रहा है पानी, यानी एक तरीके से आ रहा है लिक्विड। आप इसको अभी कीजिए अवॉइड, नहीं यूज कर सकते। Carbon dioxide and baking soda. Baking soda आपका क्या था? बेकिंग सोडा आपका था ड्राई पाउडर। तो ड्राई पाउडर्स को आप बिजली वाले के लिए यूज नहीं कर सकते, इनका काम करने का एक्शन ही दूसरा है, ठीक है। इसको हीट चाहिए टूटने के लिए। ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेगा पता, ये बेकिंग सोडा क्या करेगा पता है? बेकिंग सोडा टूटेगा, सोडिया, सोडा ऐश मतलब सोडियम कार्बोनेट सोडा ऐश बनाएगा, प्लस CO2 plus H2 बनाएगा, बनाएगा ये भी कार्बन डाइऑक्साइड, बट प्रॉब्लम ये है कि इसको इतनी हीट यहां से नहीं मिलेगी कि ये टूटे, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड से क्या होगा सुनील सर? देखिए कार्बन डाइऑक्साइड से क्या होगा, मैंने आपको यहां भी बताया था, ये रहा कार्बन डाइऑक्साइड, ये रहा, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेगा ना, कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है आपका, कार्बन डाइऑक्साइड स्मॉदरिंग करता है। क्या करता है बेटा? कार्बन डाइऑक्साइड स्मॉदरिंग करता है। अब आपका स्मॉदरिंग क्या होता है भाई? कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है? स्मॉदरिंग का मतलब होता है डिस्प्लेसेस ऑक्सीजन। कैसे? देखो मान लो कहीं आग लगी हुई है, तो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्साइड ऑक्सीजन में क्या क्या, अगर हमने कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ी उसके ऊपर तो कार्बन डाइऑक्साइड भारी है, वो नीचे बैठ जाएगी, ऑक्सीजन ऊपर है, ऑक्सीजन का मास कम है ना, कार्बन डाइऑक्साइड का मास ज्यादा है, वो नीचे रहेगी, ऑक्सीजन ऊपर रहेगी, तो उसको डिस्प्लेस कर दिया उसने। तो आपने अगर इंटेंशनली कहीं पे कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ा है तो displaces O2 because mass of CO2 is greater than O2, और ये इसको क्या कर देगी, उस बेसिकली जो फ्यूल है जो जल रहा है वहां से इसको भगा देगी। इसीलिए हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इस्तेमाल करेंगे। आप कहोगे सर बेकिंग सोडा भी तो कार्बन डाइऑक्साइड ही प्रोड्यूस करेगा ऑन थर्मल डिकम्पोजिशन, लेकिन यहां पर ये इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू ये चीज नहीं कर पाएगा, इतना हीट नहीं मिलेगा सफिशिएंट अमाउंट में कि ये टूट के CO2 बनाए और फिर वो आग को बुझाए, ठीक है। तो I hope आपको ये मैंने बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर करवा दिया है बेटा। आगे चलते हैं, करेक्ट आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। आगे चलते हैं। On which of the following principles does sodium bicarbonate work to extinguish fire? कौन सा प्रिंसिपल यूज करता है? स्क्रीन पॉज करें, आंसर करें। देखिए ये आपका बेकिंग सोडा है, ठीक है। आप कहोगे सुनील सर अभी आपने बोला कार्बन डाइऑक्साइड तो स्मॉदरिंग होगी, बिल्कुल स्मॉदरिंग होगी, तो वहां क्यों नहीं बेकिंग सोडा? बेकिंग सोडा को बेटा इनफ अमाउंट ऑफ हीट चाहिए टूटने के लिए। जब आप दोगे तो ये आपको बना के देगा सोडा ऐश। क्या बना के देगा? Soda ash. फॉर्मूला भी लिख देता हूं। ये आपका बेकिंग सोडा है, कॉमन नेम है इसका, that is baking soda. Chemical name है सोडियम बाइकार्बोनेट या sodium hydrogen carbonate. Soda ash chemical name है सोडियम कार्बोनेट, फॉर्मूला है Na2CO3, प्लस ये साथ में क्या निकालेगा बेटा, ये साथ में निकालेगा कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। ध्यान से सुनेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड एंड बेटा क्या निकालेगा ये, ये निकालेगा वाटर। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, ये करती है आपका स्मॉदरिंग। क्या करती है सुनील सर, ये करती है स्मॉदरिंग। क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस भारी है, फ्यूल के आसपास में जो ऑक्सीजन होगी उसको डिस्प्लेस करके भगा देगी, कहेगी मैं भारी हूं बेटा मेरे से ऊपर जा, स्मॉदरिंग हो गई। ठीक है, क्या होगा, स्मॉदरिंग। ठीक है, चलो, Which among the following can be used to extinguish large scale fire due to magnesium metal? सोच समझ के आंसर करना, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं तो ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा नॉर्मल। ठीक है, चलिए अब देखिए बहुत सारी सोर्सेज पे आप जाएंगे तो लिखा होगा कि आप मिट्टी को यूज कर सकते हैं। मिट्टी को यूज करने की कंडीशन है, ध्यान से सुनिएगा, इसीलिए मैंने क्वेश्चन दिया। सबसे पहले तो आप, मैं आपको बताता हूं आप पानी क्यों नहीं यूज कर सकते, why water can not be used. ठीक है, अब देखिए क्या है, मान लीजिए मैग्नीशियम मेटल जल रहा है, ठीक है, आपने मैग्नीशियम मेटल को क्या किया, आपने डाला उस पर पानी, उसने बना दिया मैग्नीशियम का ऑक्साइड, प्लस उसने बना दी हाइड्रोजन गैस, प्लस उसने बना दी हीट। ठीक है, होगा क्या कि ये जो हीट एनर्जी है ये इसके टेम्परेचर को, हाइड्रोजन के टेम्परेचर को बढ़ाएगी, उसके सेल्फ इग्निशन यानी ऑटो इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर ले जाएगी, हाइड्रोजन में आग लग जाएगी, क्या हो जाएगा, कैचेस फायर। तो आप आग को बुझाने गए थे कि बढ़ाने गए थे? मैग्नीशियम मेटल की फायर है, चलो पानी डालो पानी डालो पानी डालो, ओ भैया हाइड्रोजन निकलेगी और खतरनाक धमाका हुआ, कंबस्टिबल गैस है। दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड, भाई कार्बन डाइऑक्साइड गैस यूज कर लूं मैं, करो कुछ नहीं होगा। जैसे ही आप लेके जाओगे मैग्नीशियम प्लस आप लेके जाओगे कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वो MgO प्लस कार्बन बना देगा। ठीक है, वो MgO प्लस कार्बन बना देगा आपका। बैलेंस कर लेना, इक्वेशंस बैलेंस नहीं है, मैं आपके कोर्स में भी बैलेंसिंग नहीं है इसलिए बैलेंस नहीं कर रहा हूं, ठीक है ना। चलिए उसके बाद अब बात करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को यूज नहीं कर सकते, सैंड की बात करते हैं। सैंड को यूज करने की कंडीशन है कि अगर अमाउंट ऑफ सैंड आपका ग्रेटर देन मैग्नीशियम है तब तो कैन बी यूज्ड। ठीक है, अगर आपका अमाउंट ऑफ सैंड जो है मैग्नीशियम मेटल से बहुत ज्यादा है तब तो आप मिट्टी को यूज करो, लेकिन अगर बराबर है, अगर आपका amount of sand is equal to magnesium metal तब तो हो गई आपके लिए दिक्कत। क्योंकि दिक्कत क्या होगी, क्योंकि दिक्कत ये होगी कि मैग्नीशियम क्या करेगा, SiO2 के साथ रिएक्ट करके MgO प्लस Si तो बनाएगा, लेकिन यहां पर होगा बहुत जोरदार एक्सप्लोजन। क्या होगा बेटा, यहां पर होगा बहुत जोरदार एक्सप्लोजन, और इस केस में फायर कंटिन्यूड रहेगी, फायर विल बी कंटिन्यूड।
ठीक है, तो सर अगर मैंने मिट्टी डाल दी मैग्नीशियम मेटल पे तो क्या होगा, आग बुझ जाएगी? नहीं बुझेगी बेटा, आग जो है वो आपकी और धमाका हो जाएगा अगर बराबर अमाउंट में है। ज्यादा अमाउंट में तो बुझ जाएगी, कम अमाउंट में है, बराबर अमाउंट में है तो बस हो गया, फिर तो खत्म, धमाका होगा भयंकर वाला। इसीलिए बेटा ना तो आप मिट्टी को एडवाइजेबल है, मैं तो बोलूंगा आप मिट्टी भी ना यूज करें, आप कार्बन डाइऑक्साइड भी ना यूज करें, आप वाटर भी ना यूज करें, आप यूज करें स्पेशल ड्राई पाउडर्स। कौन से पाउडर्स? स्पेशल ड्राई पाउडर्स, आप इनका इस्तेमाल करें। ये नॉलेज कहीं नहीं मिलेगा बेटा, ये नॉलेज Physics Wallah पे मिल रहा है, सर्च कर लेना, कहीं नहीं मिलने वाला। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सोडियम क्लोराइड। प्यारे बच्चों, दिल के सच्चों, चलो आगे चले बेटा, बात करेंगे फ्लेम, उसके मैकेनिज्म एंड उसके टाइप्स के बारे में। I hope बेटा आपको यहां तक सब समझ में आ रहा है बेटा, समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, जोर से बजा दो एक बार ताली। चलो ठीक है ना, पानी वानी पीते रहना है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, यहां तक समझ में आ रहा है। चलिए आगे चलते हैं। तो बेटा मेरे को सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछना है, क्या आपको पता है कि कैंडल का फ्लेम ऊपर ही क्यों जाता है? कैंडल का फ्लेम नीचे भी जा सकता है या कहीं भी नहीं जा सकता, लेकिन वो हमेशा ऊपर ही क्यों जाता है? सुनील सर क्या लॉजिक है कि ये हमेशा ऊपर ही जाता है? हमें जानने का बड़ा इसमें मन है। देखिए बेटा, यहां पर आप ध्यान से सुनिएगा इस चीज को, ये नीले मॉलिक्यूल रिप्रेजेंट कर रहे हैं कोल्ड एयर को, रिलेटिवली कोल्डर एयर, और ये आपके रिप्रेजेंट करते हैं हॉट एयर को। यहां पे आप इसको समझिएगा, ये दो कोडिंग्स को आप समझिए। अब बेटा हुआ क्या, मान लीजिए कि आपकी जो कैंडल है ये आपने जलाई, इसके पास में कोल्ड एयर के यहां पर क्या थे, पार्टिकल्स अवेलेबल थे। ठीक है, अब क्या होगा कि यहां पर हीट ट्रांसफर की वजह से इनका टेम्परेचर बढ़ेगा, तो ये आपके मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, ये जो पार्ट है एयर का ये बेसिकली क्या हो जाएगा, हॉट हो जाएगा, और ये वाला पार्ट तो आपके पास कोल्ड था ही था। अब होता क्या है बेटा हॉट एयर में, आप इसको ध्यान से समझिएगा, हॉट एयर में क्या होता है। ठीक है, नॉर्मल में अगर आप एयर को क्या करें, अगर आप इसको हीट सप्लाई करते हैं तो ये हॉट एयर बन जाती है, है ना बेटा? ध्यान से सुनना, बहुत बेसिक चीज बताऊंगा। आपने इसको हीट ट्रांसफर किया, मतलब इस पे हीट ट्रांसफर हुआ है, तो एयर का जो है टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा, हॉट एयर बन जाएगी। अब होगा क्या कि काइनेटिक एनर्जी जो पहले, ध्यान से सुनना क्या बढ़ता है बेटा, काइनेटिक एनर्जी जो है पार्टिकल्स की, ध्यान से सुनना काइनेटिक एनर्जी क्या होती है वो भी बताऊंगा।
Kinetic energy of particles increases. Kinetic energy वो एनर्जी होती है जो किसी सब्सटेंस के मोशन से रिलेटेड हो, ठीक है। जैसे कि गैस यानी जो एयर है उसके अंदर पार्टिकल्स ऐसे वाइब्रेट कर सकते हैं, ऐसे आगे ट्रांसलेशनल मोशन शो कर सकते हैं कि मतलब जैसे लीनियर मोशन हो गया, कर्वी लीनियर मोशन हो गया, रोटेशनल मोशन शो कर सकते हैं, मूव कर रहे हैं। तो जो एनर्जी की बात हो रही है काइनेटिक एनर्जी की बात हो रही है, मतलब पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं। अभी जैसे कि अगर मैं मूव कर रहा हूं तो I am into motion, so the energy associated is known as kinetic energy. तो हीट ट्रांसफर किया हॉट एयर, मतलब उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ा, और काइनेटिक एनर्जी जब बढ़ता है तो टेम्परेचर बढ़ता है। ध्यान से सुनना, आगे चल के ये और क्लियर कराऊंगा मैं, काइनेटिक एनर्जी से ही टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर से काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ती है। टेम्परेचर बढ़ा। अब इस टेम्परेचर से और काइनेटिक एनर्जी से होता क्या है? देखो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो मतलब उनके मूवमेंट जो है, स्पीड जो है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो जो बेटा नंबर ऑफ पार्टिकल्स एक पर्टिकुलर वॉल्यूम में होंगे, number of particles per unit volume में होंगे, वो आपका क्या करेंगे, वो आपका डिक्रीज करेंगे। इसका मतलब, इसका मतलब क्या होगा भाई, काइनेटिक एनर्जी अगर उनके मोशन जो है वो बढ़ गया, इतने वॉल्यूम में मैं देख रहा था काइनेटिक एनर्जी पहले कम थी, बहुत सारे पार्टिकल थे, काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई है, बाहर चलेगा उस वॉल्यूम से, उस पर्टिकुलर एरिया से, तेज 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 मूव कर रहे हैं। तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो number of particles per unit volume घटेंगे, और number of particles per unit volume या फिर mass per unit volume, mass per unit volume, in number of particles का कुछ मास होगा ना, तो mass per unit volume is known as density, मतलब उसकी डेंसिटी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो हॉट एयर की डेंसिटी कम होती है और कोल्ड एयर की डेंसिटी, डेंसिटी क्या होती है, ज्यादा होती है। Density is more than hot air. अरे ये बात समझ में आ रही है क्या? यही तुम्हारा लॉजिक है कि हॉट एयर ऊपर क्यों जाती है। लोग तुमसे पूछते हैं ना, गर्म हवा ऊपर जाती है, क्यों जाती है, पूछो। वो इसीलिए जाती है क्योंकि इसकी डेंसिटी कम है, और कम डेंस वाली चीजें ऊपर जाएगी, डेंसिटी वाली ज्यादा डेंसिटी वाली चीजें नीचे रहेगी। तो हॉट एयर का डेंसिटी कम है इसलिए वो ऊपर जाती है, कोल्ड एयर की डेंसिटी ज्यादा है इसलिए वो नीचे रहती है। और डेंसिटी कम और ज्यादा क्यों है? बिकॉज आपने हीट सप्लाई किया, हॉट एयर बनी, काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल ज्यादा है, मतलब रैंडमनेस, स्पीड बहुत इधर उधर मूव कर रहे हैं, तो number of particles per unit volume कम है, डेंसिटी कम है, इसकी डेंसिटी ज्यादा होगी क्योंकि काइनेटिक एनर्जी कम होगी वहां पे पार्टिकल्स की, तो कोल्ड एयर नीचे रहेगी, हॉट एयर ऊपर रहेगी। तो जैसे ही इसकी यहां पर काइनेटिक एनर्जी बढ़ी, पार्टिकल्स हॉट एयर के ऊपर चले जाएंगे, डेंसिटी कम हो गई, कोल्ड एयर के जो पार्टिकल्स हैं वो तो नीचे रहेंगे। अब वो क्या होगा बेटा, मान लो कि ये फ्लेम ऐसे थी, ठीक है, अब जैसे ही, जैसे ही बेटा यहां पे ध्यान से सुनना, ये वाले पार्टिकल्स हॉट एयर वाले ऊपर गए, ठीक है, गए ऊपर, है ना। तो बेटा होगा क्या, इधर से कोल्ड एयर रश करेगी अंदर की तरफ, कोल्ड एयर रश करेगी अंदर की तरफ। क्यों पता है? क्योंकि प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये हाई प्रेशर हो जाएगा और ये लो प्रेशर हो जाएगा, क्योंकि यहां की जो पास की हवा थी वो तो ऊपर चली गई। अब वहां पे प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो गया, वहां हवा नहीं है तो हवा बाहर से अंदर आ जाएगी, फिर वो गर्म होगी, फिर वो ऊपर जाएगी, फिर हवा आएगी, फिर वो गर्म होगी, फिर वो ऊपर जाएगी, ठीक है। तो ये साइक्लिक प्रोसेस बनता है। अब जैसे ही ऊपर जाएगा ये ठंडी होके फिर नीचे आएगी, फिर यहां पे आएगी, गर्म होके फिर ऊपर जाएगी, फिर ठंडी होके नीचे आएगी। ऐसे करते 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 ये बार बार गोल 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 घूमती है और Flame का जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो जैसे ही उसके पास में हवा थी, उसका टेम्परेचर बढ़ा, हॉट एयर हुई, डेंसिटी कम हुई, वो ऊपर जाएगी। तो पास में जो हवा अवेलेबल है वो बोलेगी कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर, यहाँ पे कंसंट्रेशन कम है, इधर फिल होगी, फिर ये गर्म होगी, फिर ये ऊपर जाएगी। अब जो हवा ऊपर गर्म हुई थी वो ठंडी होगी फिर नीचे आएगी, ऐसे गोल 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 गोल। इसको बेसिकली केमिस्ट्री की भाषा में या नॉर्मल भाषा में कहते हैं कन्वेक्शन करंट सेटअप हो जाएंगे। इस वजह से आपका जो Flame है कैंडल का वो आपका ऊपर जाता है। क्लियर? क्लियर? क्लियर है? अरे समझ में आ रही है बात? ये भौकाल लेवल आपका एक्सप्लेनेशन था। चलो आगे चलो सर। अब बात करते हैं Zones of candle Flame की। ऐसा एक्सप्लेनेशन जो मैं दूंगा वो कहीं मिल जाए तो मेरे को बता देना सुनील सर, ये एक्सप्लेनेशन आपके जैसा हमें मिल गया कहीं पे, ठीक है। तो ध्यान से सबसे पहली बात बात करेंगे, जो वैक्स है, कौन सा वैक्स था? पैराफिन वैक्स था आपके पास, जो आप कैंडल बनाने के लिए यूज करते हैं। बात करी थी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के अंदर, मैंने बोला था पैराफिन वैक्स की कैंडल्स आपको देखने के लिए मिलती है, ये आपके पास पैराफिन वैक्स की कैंडल आपके पास है, अवेलेबल है, बहुत बढ़िया। अब देखिए बेटा, जैसे ही आप इस वैक्स, इसके ऊपर क्या है, ये ये विक लगी हुई है, ठीक है। अब जैसे ही आप क्या करते हैं, आप विक को जलाते हैं तो वैक्स जो है आपका सबसे पहले करता है मेल्ट, ठीक है, और मेल्ट करके वो क्या करता है, यहां वाला तो वैक्स मेल्ट करेगा, स्टार्ट कर देगा, नीचे वाला जो वैक्स है, अब यहां से क्या होगा बेटा, जैसे ही आपने इस विक के ऊपर कुछ वैक्स था वो तो जल गया, अब यहां से जो हीट एनर्जी है वो इस वाले वैक्स को क्या करेगी, जो इसके टच में आ रहा है उसको क्या करेगी, मेल्ट करेगी, है ना, टेम्परेचर बढ़ेगा तो मेल्ट होगा, तो मेल्ट करेगा एंड राइजेस अप। ये क्यों करता है, ऊपर क्यों जाता है, राइजेस अप, ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले आपने माचिस की तीली ली, आपने कैंडल को जलाया, विक जली, उसके आसपास में जितनी भी वैक्स है वो मेल्ट करेगी, क्योंकि टेम्परेचर आपने हीट एनर्जी दी है, जल रहा है, वो हीट एनर्जी से चक्कर में क्या होगा, आसपास वाली चीजें मेल्ट करने लगेगी, ठीक है, आसपास वाली वैक्स मेल्ट करेगी। अब वो जो मेल्ट करेगी वो धीरे धीरे क्या करती है, यहां से मेल्ट करके ऊपर जाती है। क्या करती है, मेल्ट करके ऊपर जाती है। क्यों करती है पता है?
Rises up due to capillary action. कौन सा एक्शन बेटा? Capillary action. कौन सा एक्शन बेटा? Capillary action. अब आप बोलोगे कैपिलरी एक्शन क्या होता है? तो जो फ्लूइड्स हैं, जो फ्लूइड्स हैं, fluids travel upwards against gravity through narrow paths. मतलब क्या है, बहुत पतला अगर पाथ है तो फ्लूइड जो है वो अगेंस्ट द ग्रेविटी आपका ऊपर की तरफ मूव करते हैं। जैसे विक है, है ना, तो उसमें क्या है कि जो वैक्स की जो वेल्टेड वैक्स है वो धीरे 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 ऊपर जा रही है, मेल्टेड वैक्स क्या कर रही है, धीरे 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 ऊपर जा रही है, मेल्टेड वैक्स धीरे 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 ऊपर जा रही है, that is known as capillary action. इसी एक्शन की बदौलत आपका रूट से प्लांट्स के अंदर पानी जाता है, that is known as capillary action and it is very very important. तो जो पैराफिन वैक्स की कैंडल थी हमने उसको जलाया, आसपास की वैक्स सबसे पहले जली and rises up due to the capillary action. अब होता क्या है, होता क्या है, आपको पता है कि जैसे ही जलेगी तो वो कुछ इस तरीके का आपका स्ट्रक्चर बना लेगी, कुछ इस तरीके का फ्लेम स्ट्रक्चर बनेगा। अब इस तरीके के फ्लेम स्ट्रक्चर की वजह से यहां पे अलग-अलग कलर के जोन्स बनते हैं। देखिए क्या होता है, सबसे बाहर जो है वो आपका जोन ऑफ कंप्लीट Combustion होता है, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं V E I L, veil भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वेल, ठीक है। अब ये जोन आपको बहुत कम दिखाई देती है, ये ना, नीचे ज्यादा आपको कलर, यहां पे ब्लू ज्यादा दिखाई देगा, यहां पर आपको ज्यादा दिखाई देता है, यहां पर, ठीक है ना, यहां पर बहुत ऊपर जो है वो कम विजिबल होता है, यहां पर आपको नीला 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 ज्यादा नजर आएगा, ऊपर आपको कम नजर आएगा। अब ये जो सबसे बाहर वाला जोन है that is known as the outer zone of complete combustion, जो कि नीले कलर का है। इसमें होता क्या है, ध्यान से सुनना, इसमें होता क्या है। देखो बेटा, आपका जो वैक्स है वो किससे मिलके बना है बेटा? हाइड्रोकार्बन्स, मतलब हाइड्रोजन और कार्बन से मिलके बना है। और जब वो Combustion शो कर रहा है, मतलब ऑक्सीजन से इंटरेक्ट कर रहा है, तो वो क्या बना देगा? देखो, कार्बन ऑक्सीजन से इंटरेक्ट करके बना देगा कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से इंटरेक्ट करके बना देगा आपका वाटर, ठीक है, डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड कहते हैं, पानी का केमिकल फॉर्मूला है। प्लस बेटा निकालेगा हीट और प्लस बेटा निकालेगा लाइट एनर्जी, और लाइट एनर्जी होगी ब्लू कलर के फॉर्मेट में। जब आपका यहां पर क्या हो रहा है, ये कंडीशन है कंप्लीट Combustion की। कंप्लीट Combustion का मतलब समझते हैं? कंप्लीट Combustion मतलब पूरा का पूरा कार्बन जो है वो आपका कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया, that is known as complete combustion. पूरा का पूरा कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो चुका है, कोई भी अनबर्न्ट कार्बन नहीं बचा है। So that is basically known as complete combustion. यहां पर आपको आउटरमोस्ट जोन आपको नीले कलर की मिलेगी। यहां पर सुनील सर कंप्लीट Combustion क्यों होता है? Because यहां पर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, sufficient amount of oxygen available है, ठीक है, because of sufficient amount of oxygen, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अगर sufficient amount of oxygen available होगा तो ये बेसिकली कंप्लीट Combustion शो करेगा। अब आप कहोगे सर यहां पर भी तो ऑक्सीजन है, बेटा यहां पर क्या है कि जो स्ट्रक्चर है यहां पर, इस स्ट्रक्चर की वजह से यहां पर आप कह सकते हैं कि इधर लैक ऑफ ऑक्सीजन है। और ये लैक ऑफ ऑक्सीजन क्या करता है? ये लैक ऑफ ऑक्सीजन इस जोन में, इस जोन में लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से आपका पार्शियल Combustion होता है, कंप्लीट Combustion नहीं हो पाता। देखो बाहर की तरफ excess amount of oxygen present है, इसलिए पूरा कंप्लीट Combustion हो जाता है और ब्लू कलर की Flame निकलती है। बीच में ऑक्सीजन की कमी पड़ जाती है, Flame का स्ट्रक्चर ऐसा बन जाता है कि बीच में ऑक्सीजन की कमी पड़ जाती है और उस वजह से आपका जो हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, आपका जो हाइड्रोकार्बन है बेटा उसका कंप्लीट Combustion नहीं होता है, ठीक है। मतलब होगा क्या कि आपके प्रोडक्ट्स क्या बनेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, H2O बनेगा और कुछ कार्बन भी बनेगा यहां पर, समझ रहे हो? मतलब हाइड्रोकार्बन या बीच में भी है ना, क्योंकि ये मेल्ट करेगा और फिर वेपर में कन्वर्ट होगा, समझ रहे हो? ये मेल्ट करेगा, ठीक है, और उसके बाद वेपर में कन्वर्ट करेगा और वेपर में कन्वर्ट करेगा तो इसके बाद हम बोलते हैं बर्निंग होगी, तभी तो आपको Flame नजर आती है। इतनी बात समझ में आ रही है? हमने इसको जलाया, वैक्स मेल्ट करके धीरे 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 ऊपर जा रही है, फर्दर टेम्परेचर बढ़ेगा, वेपर में कन्वर्ट हो जाएगी और ये Combustion यहाँ पे शो करेगी, तभी तो ये Flame जनरेट होती है। दूसरी बात, बाहर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, क्योंकि जो Flame स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से बन जाता है कन्वेक्शन करंट्स की वजह से कि जो Flame है कुछ इस तरीके की बन जाती है। अब बाहर पे तो सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, कंप्लीट Combustion हो जाता है, इसलिए हमें नीले कलर की Flame देखने के लिए मिलती है। लेकिन अंदर की तरफ लैक ऑफ ऑक्सीजन है तो जो हाइड्रोकार्बन है वो टूटता है, है ना, वो रिएक्ट करता है ऑक्सीजन से, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर बनाता है, लेकिन कुछ कार्बन अनबर्न्ट रह जाता है। ये वाला जो कार्बन है ये आपका कैसा है, ये आपका अनबर्न्ट कार्बन है, अनबर्न्ट। तो इसका क्या है, इसका ये हॉट हो जाता है, ठीक है, और उसके बाद ये बेसिकली ग्लो करता है, ठीक है, इनकैंडिसेंस कह सकते हैं इसको, that is also known as incandescence.
मतलब समझते हैं इनकैंडेसेंस का कि जब आप बहुत ज्यादा किसी चीज का टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो it will emit light. तो ये अनबर्न्ट पार्टिकल्स जो होते हैं बहुत ज्यादा गर्म होते हैं and they glow and that is known as incandescence. तो ये जो ये ग्लो है, ठीक है ना, that is in the form of yellow colour. तो ये येलो कलर का ग्लो इंपार्ट करते हैं, they impart this characteristic yellow colour to the flame, ठीक है। एंड फाइनली, फाइनली यहां से ये निकल जाते हैं in the form of soot, that is unburnt carbon, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि सबसे पहले जैसे ही मैंने इसको जलाया, जैसे ही मैंने इसको यहाँ पे हीट दी, एक्सटर्नल सोर्स ऑफ हीट दी, तो उसने इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर टेम्परेचर बढ़ाया वैक्स का, वो मेल्ट हुई, देन वेपर्स में कन्वर्ट हुई, देन ये फ्लेम जनरेशन हुआ। अब होगा क्या, टेम्परेचर बढ़ेगा, ये वाला वैक्स क्या है मेल्ट करेगा और वो राइज करेगा ड्यू टू, ऊपर जाएगा due to the capillary action. फिर वो हाइड्रोकार्बन जो है, अब ये फ्लेम स्ट्रक्चर है तो बाहर वाले जोन में क्या होगा, हाइड्रोकार्बन का कंप्लीट Combustion होगा, पूरी की पूरी carbon carbon dioxide water vapour में कन्वर्ट हो जाएगा, हीट और लाइट एनर्जी जनरेट होगी, ब्लू कलर की लाइट होगी, उसको वेल कहेंगे। बीच वाले जोन में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इसलिए पूरा का हाइड्रोकार्बन कन्वर्ट नहीं हो पाता, तो CO2 और H2O रहेगा, साथ में अनबर्न्ट कार्बन भी रहेगा, जो क्या टेम्परेचर बहुत हाई है तो वो क्या करेगा, ग्लो करेगा, येलो कलर दे देगा, and finally it will leave as unburnt carbon, that is known as soot. और अंदर वाले में तो बिल्कुल ही कुछ Combustion ही नहीं होगा, तो इसको हम बेसिकली क्या कहते हैं, यहाँ पे zone of innermost zone of unburnt wax vapours, ये ब्लैक कलर की होती है, यहाँ पे बिल्कुल भी ऑक्सीजन नहीं है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं डार्क जोन, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं डार्क जोन कहते हैं, dark zone, yellow and then blue colour की जोन आपकी होती है, ठीक है। तो मैंने बेटा बहुत ज्यादा आपको ये डिटेल में पढ़ा दिया है, आई होप आपको ये बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हुआ होगा। चलिए फटाफट से अब आगे चलते हैं, लेट्स प्रैक्टिस सम क्वेश्चंस। तो फटाफट से इस क्वेश्चन को, स्क्रीन को पॉज कीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए। So identify the zone of partial combustion from the given image. देखिए जोन ऑफ पार्शियल Combustion यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, देखिए Z जो है वो जोन ऑफ पार्शियल Combustion हो जाएगा, ये कंप्लीट Combustion की जोन हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी, ये वाली तो आपकी कंप्लीट Combustion की जोन हो जाएगी, ये वाली वाई वाली जोन ऑफ नो Combustion हो जाएगी जहां पर Combustion हो ही नहीं रहा है, डार्क जोन हो जाएगी। और ये आपकी क्या हो जाएगी, पार्शियल वाली, या फिर हम बोल सकते हैं कि ये इनकम्प्लीट Combustion की आपकी जोन रहेगी। So the correct answer to this question is C, that is Z. ठीक है, आगे चलते हैं फटाफट से। Which among the following does not burn with a blue flame in the presence of an adequate amount of oxygen? Screen pause करें, आंसर करें।
देखिए होता क्या है, अगर आप एडिक्वेट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन देंगे तो कोई भी सब्सटेंस होगा तो वो ब्लू कलर की फ्लेम से जल बर्न करता है। कैरेक्टरिस्टिक इसकी है कि ब्लू कलर की फ्लेम जनरेट होती है when there is a complete combustion, ठीक है। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के केस में भी हम बात करते हैं तो ब्लू कलर की फ्लेम देते हैं, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के केस में आपकी येलो कलर की फ्लेम आती है, ठीक है, इनकम्प्लीट Combustion होता है इसलिए। लेकिन आप कैंडल को कितना भी एक्सेस अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन दे दीजिए, यहां पर गलती कैंडल की क्या है, कैंडल की फ्लेम की वजह से है, ठीक है, because of the structure of flame. तो स्ट्रक्चर ऑफ फ्लेम की वजह से क्या होता है, लैक ऑफ ऑक्सीजन हो जाता है। वो फ्लेम का स्ट्रक्चर की वजह से बीच में आपके पास प्रॉपर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रहा है, एंड दैट्स वाई वो येलो कलर का आपको फ्लेम दिखने के लिए मिलता है। चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Which among the following does not burn with a blue flame in the presence of an adequate amount of oxygen? नहीं, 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 ये क्वेश्चन स्टेटमेंट ये नहीं है, क्वेश्चन स्टेटमेंट है आपका match the following, match the following, ठीक है। ध्यान से मैच कीजिए फटाफट फटाफट जल्दी से, स्क्रीन पॉज कीजिए, मैच कीजिए। देखिए hottest part, moderately hot, least hot. तो बेटा जो आउटर मोस्ट जोन होती है उसका टेम्परेचर सबसे ज्यादा होता है, नीले कलर की होती है। तो outer most zone hottest part is basically blue in colour and it is the outermost zone of complete combustion. A three X, A three X, A three X, A three X, तो ये तो नहीं होगा, ये तो नहीं होगा, ए थ्री एक्स और ए थ्री एक्स, ठीक है। मॉडरेटली हॉट की बात करते हैं, मॉडरेटली हॉट, ठीक है, तो वो आपके पास क्या हो जाएगी, middle zone of the partial combustion हो जाएगी, दैट इज येलो। तो B to Z, B to Z, ये बी टू जेड ये गलत है, करेक्ट आंसर यही हो जाएगा, ठीक है। और लीस्ट हॉट क्या, innermost zone, that is black in colour, तो करेक्ट आंसर यही हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। समझ में आ रहा है सभी को, समझ में आ रहा है, ठीक है। आउटरमोस्ट जोन ब्लू कलर की है, that is also known as veil. Innermost zone आपकी जो सबसे अंदर की है ब्लैक कलर की डार्क जोन, एंड देन उससे बीच में जो होगी that is known as zone of partial और incomplete combustion, that is yellow in colour. चलिए तो करेक्ट आंसर मिल चुका है। अब देखिए टाइप्स ऑफ फ्लेम भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए अगर आपका इनकम्प्लीट Combustion हो रहा है, क्या हो रहा है, इनकम्प्लीट या पार्शियल Combustion होगा, तो आपका जो फ्लेम का कलर आएगा बेटा वो क्या आएगा, वो आएगा येलो। और येलो क्यों आएगा, बिकॉज जो आपके पास हॉट अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स है, they will impart this yellow colour to the flame. Hot unburnt carbon particles, hot unburnt carbon particles because of incandescence, because of incandescence Impart the yellow colour to the flame. और अगर आपके पास कंप्लीट Combustion होगा, क्या होगा? कंप्लीट Combustion मतलब पूरा का पूरा कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया है, कार्बन मोनोऑक्साइड में भी नहीं, कंप्लीट Combustion है मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड में नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया है। तो यहां पर कलर ऑफ Flame आपके पास होगा ब्लू। ठीक है, अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात क्या है, on the basis of amount of light produced. तो ब्लू कलर की अगर लाइट है तो इसको हम बोलते हैं नॉन लुमिनस। क्या बोलते हैं? Non luminous. नॉन लुमिनस का मतलब होता है does not produce enough light. अब आप बोलोगे सर मतलब क्या है? बेटा एक काम करना, किचन के अंदर सब कुछ बंद कर देना, सिर्फ गैस को जलाना। मम्मी को बोला मम्मी जला के देखो और देखना रूम में ऑब्जर्व करना कितनी लाइट है। तो इतनी लाइट नहीं होगी, आपने गैस जला रखी नीले कलर की Flame है तो भी पूरा का पूरा किचन नहीं चमकेगा। So does not produce enough light, that's why we call this as non luminous flame. लेकिन इसको हम लोग क्या कहते हैं? लुमिनस Flame कहते हैं। अगर आप उसी रूम में कैंडल, उसी किचन के अंदर कैंडल जला दो तो पूरे के पूरे रूम में लाइट भर देगी, प्रोड्यूसेस इनफ लाइट। तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं? लुमिनस Flame कहते हैं, प्रोड्यूसेस इनफ लाइट। ठीक है, I hope मैं आपको ये सारी की सारी बातें यहाँ पे समझा पाया हूं, एक्स्ट्रा ज्ञान मैं आपको दे पाया हूं। चलिए अब आगे चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, फ्यूल एंड इट्स एफिशिएंसी की बात करते हैं। ठीक है, यहां तक का एक्स्ट्रा ज्ञान सभी को समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, आगे आइए। तो यहां पर बेटा हम बात करेंगे किस चीज की, Calorific Value के बारे में बात करेंगे। Calorific Value क्या होती है? Calorific Value ये होती है कि वो आप एक तरीके से मेजर करेंगे कि कितनी amount of heat energy generate होगी जब आप एक किलोग्राम ऑफ फ्यूल को जलाओगे। मान लो कि मुझे बोला है कि दस फ्यूल्स है मेरे पास, ठीक है, अब मुझे बताना है कि सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी कौन प्रोड्यूस करता है, ताकि वो सबसे बढ़िया फ्यूल हो गया, ज्यादा Calorific Value, उसको एक किलोग्राम फ्यूल को अगर मैं जला रहा हूं वो इतनी हीट एनर्जी जनरेट करेगा तो उससे मैं बहुत सारा वर्क करवा सकता हूं, है ना, किसी मशीन को मूव करवा सकता हूं। तो मैंने रेफरेंस लिया भाई, दस चीजें ले ली, एक किलोग्राम में ये इतना कर रहा है, ये इतना कर रहा है, ये इतना कर रहा है, इतना कर रहा है, इतना कर रहा है, इतना कर रहा है, ठीक है। तो ये मेरा कहलाता है Calorific Value and it is also known as the heat of combustion. मतलब आफ्टर Combustion प्रोसेस जितनी हीट एनर्जी निकल रही है, क्या है ये? Calorific Value है। इसको मेजर करते हैं किलो जूल्स पर किलोग्राम में। किसमें मेजर करते हैं? किलो जूल्स पर किलोग्राम में। और अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो सबसे ज्यादा Calorific Value किसकी है? आपकी हाइड्रोजन की है। Hydrogen is the highest value of Calorific Value, that is one lakh fifty thousand kilo joule per kilogram. मतलब अगर एक किलोग्राम आप हाइड्रोजन को जलाओगे तो वो डेढ़ लाख किलो जूल की एनर्जी को प्रोड्यूस करेगी, ये इसका मतलब है।
ठीक है, समझ में आ गया। बाकी भी फ्यूल्स का आपको यहाँ पे रेंज दे रखा है। रेंज इसलिए दे रखा है क्योंकि उनकी क्वालिटी पे डिपेंड करता है। अब मान लीजिए कोल है तो depends on the quality of coal. Why a range? ये रेंज इसलिए दे रखी है because depends on quality of coal. मैंने आपको बताया था कि सबसे ज्यादा हीट कौन जनरेट करेगा, आपका एंथ्रासाइट जनरेट करेगा, ठीक है ना भाई। लिग्नाइट से ज्यादा बिटुमिनस और बिटुमिनस से ज्यादा एंथ्रासाइट। तो जो रेंज है ये आपकी कोल की क्वालिटी पे डिपेंड करती है, इसलिए यहाँ पे आपको रेंज देखने के लिए मिल रही है। I hope आपको ये डेटा समझ में आ गया है, ठीक है। जैसे केरोसिन पेट्रोल की है 45,000, केरोसिन की 45,000, डीजल की 45,000, मीथेन की 50,000, सीएनजी की 50,000, एलपीजी की 55,000। इस तरीके से आपको सारी Calorific Values गिवन है स्क्रीन के, ठीक है। बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। Let's practice. जल्दी से फटाफट से स्क्रीन को करेंगे पॉज एंड आंसर करेंगे। In villages people use wood as fuel because, भाई गांव में आपने देखा होगा वुड को यूज करते हैं एज फ्यूल, क्यों यूज करते हैं? लिखा है it is considered to be an ideal fuel. अरे वाह, आइडियल फ्यूल क्या होता है? देखिए सबसे पहले आइडियल फ्यूल समझाते हैं। आइडियल फ्यूल क्या होता है? सबसे पहले आइडियल का मतलब होता है कि सबसे भौकाली, सबसे खतरनाक। No fuel can be ideal. इस दुनिया में कोई भी फ्यूल आइडियल फ्यूल नहीं हो सकता। भाई आप ऐसा चाह रहे हैं कि सारी की सारी कैरेक्टरिस्टिक एक ही फ्यूल के अंदर आ जाए तो वो आइडियल फ्यूल हुआ, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। That is not possible. तो आइडियल फ्यूल का मतलब क्या होता है कि वो मान लीजिए सबसे पहले तो इकोनॉमिकल हो, बहुत सस्ता हो, इजीली अवेलेबल हो। अब आपका अगर जो आइडियल फ्यूल है, मतलब सारे फ्यूल क्या इजीली अवेलेबल है? ऐसा इसीलिए बोल रहा हूं कि आपके कोई भी फ्यूल आइडियल नहीं हो सकता कि भाई वो इकोनॉमिकल भी हो, सस्ता भी हो, बहुत आसानी से अवेलेबल भी हो, हाई Calorific Value भी हो, ठीक है, और एनवायरमेंट फ्रेंडली भी हो। इसका कहने का मतलब है कि चारों कैरेक्टरिस्टिक एक चीज के अंदर हो। तो एक मुझे बात बताओ, क्या आपके अंदर सारी अच्छी चीजें हैं? कुछ बुराइयां आपके अंदर है, कुछ बुराइयां मेरे अंदर होगी, जो मेरी क्वालिटी वो आपके अंदर नहीं हो सकती, जो आपकी क्वालिटी मेरे अंदर नहीं हो सकती। अब आइडियल का मतलब होगा किसी में कोई कमी ही नहीं है, सबसे बेस्ट है। तो इसीलिए मैंने लिखा भाई वो सस्ता भी है, वो आसानी से अवेलेबल भी है, वो सस्ता भी है, उससे एनवायरमेंट को कोई नुकसान भी नहीं हो रहा है और उसकी वैल्यू भी हाई Calorific Value है। ये पॉसिबल है क्या?
भाई लकड़ी जो है वो गांव में इसलिए यूज की जाती है because वो सस्ते में अवेलेबल है, वो इकोनॉमिकल है। वो क्या है? वो इकोनॉमिकल और सस्ते में अवेलेबल है। That is economical and that is easily available. But क्या वो एनवायरमेंट फ्रेंडली है? क्या वो फायर इजीली कैच करती है? नहीं। तो सबके अंदर ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स होना इज इम्पॉसिबल। तो आइडियल फ्यूल आपका हो ही नहीं सकता। तो ये वाला स्टेटमेंट भी आपका गलत हो गया। तो लकड़ी यूज करने का लॉजिक क्या भाई? वो सस्ती है और इजीली अवेलेबल है, इसीलिए। जल्दी से इसको देखिए। Choose the incorrect statement from the following. A good fuel is one which is readily available, which produces large amount of heat, which leaves behind many undesirable substances, which burns easily in air at a moderate rate. एक बढ़िया फ्यूल क्या होता है? ठीक है, एक बढ़िया फ्यूल वो होता है जो आसानी से अवेलेबल हो, readily available, yes. That produces large amount of heat, that means high calorific value, yes. That leaves undesirable substances, no. भाई हमारे एनवायरनमेंट को खराब नहीं करना तुमको, गलत। Burns in air at moderate rate, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं, ये गलत था। करेक्ट आंसर सी, इनकरेक्ट बताना था। Now last topic, harmful products released on the burning of fuels. ठीक है, चलिए आइए देखते हैं फटाफट से क्या-क्या प्रोडक्ट्स रिलीज होते हैं। सबसे पहला आपको मैंने बताया था अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स, ये आपके इनकम्प्लीट Combustion से निकलते हैं। इनकम्प्लीट Combustion या जिसको आप लोग कहते हैं पार्शियल Combustion, उसके थ्रू निकलते हैं। ठीक है, सेम कार्बन मोनोऑक्साइड भी आपका पार्शियल या इनकम्प्लीट Combustion की वजह से निकलता है। तो अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल से होता क्या है कि अस्थमा हो सकता है। ठीक है, और कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है बेटा? ये तो आपकी पॉइजनस गैस है। क्या है बेटा? Poisonous gas. ये मैं आपको सारी की सारी चीजें अभी फिर से डिटेल में पढ़ाऊंगा, जब मैं आपको pollution of air and water पढ़ाऊंगा तो यहां पर मैं आपको ये चीजें और ज्यादा डिटेल में पढ़ाऊंगा कि पॉइजनस गैस है। अब ये पॉइजनस गैस है तो बेटा क्या होगा, ये पॉइजनस गैस मैंने क्यों बोली? आपकी बॉडी में जो हीमोग्लोबिन है बेटा, ऑक्सीजन कैरियर है, that haemoglobin has more affinity, more affinity for carbon monoxide than oxygen. कहने का मतलब क्या है कि अगर सेम अमाउंट में ऑक्सीजन और कार्बन मोनोऑक्साइड अवेलेबल है तो इसके अंदर हीमोग्लोबिन में it has more affinity, it has more affinity for carbon monoxide than oxygen, because इसके साथ एक कॉम्प्लेक्स बनाती है ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन।
क्या बनाती है? कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। और ये जो है आपका that is more stable, more stable complex than formed with oxygen. कहने का मतलब ये कि ऑक्सीजन के साथ जो हीमोग्लोबिन आपका कॉम्प्लेक्स बनाता है उससे कई गुना ज्यादा स्टेबल कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन है। इसीलिए हीमोग्लोबिन चाहता है कि मैं और ज्यादा स्टेबल हो जाऊंगा अगर मैं कार्बन मोनोऑक्साइड को अपनी बॉडी के अंदर ले लूंगा, ब्लड में ले लूंगा, ब्लड में ले लूंगा, ब्लड में ले लूंगा, तो उससे ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ठीक है। और ऑक्सीजन की कमी होने से होता क्या है, ठीक है, लैक ऑफ ऑक्सीजन, और इससे होता क्या है, इससे होता है हाइपोक्सिया। क्या हो जाता है बेटा? इससे होता है हाइपोक्सिया। अगर आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी है तो आपको एक कंडीशन हो जाएगी that is basically known as hypoxia, ठीक है। तो अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स इनकम्प्लीट या पार्शियल Combustion से निकलते हैं, अस्थमा। कार्बन मोनोऑक्साइड आपकी निकल सकती है इनकम्प्लीट या पार्शियल Combustion से, और इसकी वजह से आप इसको कहते हैं पॉइजनस गैस, बिकॉज आपके अंदर जो हीमोग्लोबिन है उसके अंदर more affinity for carbon monoxide than oxygen, dissolve कर जाएगी कार्बन मोनोऑक्साइड अगर ब्लड में, तो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना देगी, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, हाइपोक्सिया, मर जाओगे। Last, oxides of nitrogen, sulphur and आपका कार्बन, ठीक है। तो बेटा oxides of nitrogen, sulphur and carbon, इससे रिलेटेड आपको मैं दो चीजें पढ़ाऊंगा अगले चैप्टर में। एक मैं आपको पढ़ाऊंगा सबसे पहले एसिड रेन, और दूसरा मैं आपको पढ़ाऊंगा ग्रीन हाउस इफेक्ट। कब पढ़ाएंगे सुनील सर? अगले चैप्टर में बेटा, ये पढ़ाऊंगा मैं आपको अगले चैप्टर में, ठीक है। तो आई होप बेटा मैंने आपको पूरा का पूरा चैप्टर बहुत ही ज्यादा डिटेल में पढ़ा दिया है, एक भी चीज मैंने मिस आउट नहीं करी है। आप अच्छे से जाके चैप्टर को पढ़िए। ये जितना मैंने कंटेंट पढ़ाया ये आपके एनसीईआरटी से तो कई गुना लेवल का ऊपर का है और ये आपके लिए सफिशिएंट भी है। आप किसी भी क्वेश्चन में करेगा आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं आएगी, नहीं आएगी, नहीं आएगी। अब और क्या है सुनील सर? और ये है, do you think solid hydrocarbon show rapid combustion? Question पूछ रहा हूं। बहुत बच्चों को लगता है सॉलिड हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो रैपिडली नहीं जलते। करेक्ट आंसर क्या है इसका? कि वो जलते हैं। लेकिन मैं आपको इसको अब कैसे दिखाऊंगा? एक्सपेरिमेंटली दिखाऊंगा। तो प्लीज आप एक्सपेरिमेंट को देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा, आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक्सपेरिमेंट को अच्छे से एंजॉय करिए।